Hello all, my name is Krish Naik and welcome to my Krish Naik Hindi YouTube channel. So guys, आज के वीडियो में हम ये tutorial वन स्टार्ट कर रहे हैं playlist में जो है स्टैट्स, और आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं what is statistics and what are its type. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि ये आपको इंटरव्यू में भी पूछ सकते हैं और अगर आप data scientist, data analyst की तैयारी भी कर रहे हैं तो आपको डेफिनेटली ये काफ़ी हेल्पफुल होगा। और मैं कोशिश ये करूँगा कि यहाँ पे लगभग अराउंड थर्टी, थर्टी वीडियोस डालूंगा जहाँ पे आपको पूरा का पूरा स्टैट्स के बारे में सब ईजिली पता चल जाएगा। और मैं इसमें प्रैक्टिकल पार्ट भी इंक्लूड करने वाला हूँ विथ पाइथन कि आप थोड़े स्टैटिस्टिकल एक्सपेरिमेंट्स कैसे परफॉर्म कर सकते हैं, वो पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से वो भी दिखाऊंगा। तो चलिए पहली बात तो हम लोग चलते हैं डेफिनेशन में। हमेशा इंपॉर्टेंट है कि हम लोगों को डेफिनेशन पता रहना चाहिए कि Statistics क्यों यूज़ होते हैं और, और उसका हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डिफाइन करूंगा statistics is the science of collecting, organizing and analyzing data. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है गाइस। तो गाइस I hope आप लोगों को डेफिनेशन समझ में आया हो। Statistics is the science of collecting, organizing and analysing data. ठीक है, तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है data और हम उसके साथ क्या-क्या कर सकते हैं। पहली बात तो data को हमको कलेक्ट करना पड़ेगा, ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, एनालाइज करना पड़ेगा, विजुअलाइज करना पड़ेगा। तो ये सारे चीज़ों के लिए जो मैथमेटिक्स, बेसिक मैथमेटिक्स जो चाहिए वो बेसिकली इंक्लूडेड होता है Statistics में। तो चलिए हम लोगों को पहला ये भी समझना चाहिए भाई data का डेफिनेशन क्या है। तो अगर मैं यहाँ पे data का डेफिनेशन देखूं, data को हम लोग बोल सकते हैं फैक्ट्स और पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन। तो यहाँ पे मैं data को बेसिकली इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, फैक्ट्स और पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन। आज के टाइम पे अगर आप स्मार्टफोन यूज करिए, आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज करिए, कुछ ना कुछ data ऑब्वियसली प्रोड्यूस होता है। ठीक है, आप एक सोशल मीडिया नेटवर्किंग साइट को विजिट कर रहे हैं, आप वहाँ पे ब्राउज कर रहे हैं, आप वहाँ पे चैट कर रहे हैं, तो उसके थ्रू भी data एक्चुअली क्रिएट होता है और उस data के साथ हम बहुत सारे चीज़ कर सकते हैं। चलिए थोड़े एग्जाम्पल्स दिखाते हैं data का क्या मतलब मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं एग्जाम्पल्स यूज करने वाला हूँ। Let's say मैं बोलता हूँ height of a person, of a student in a class और of students in a class. ठीक है, स्टूडेंट्स इन अ क्लास। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे हाइट्स अगर मैं सेंटीमीटर से कैलकुलेट कर रहा हूँ, कोई हो सकता है 170, 140 सेंटीमीटर्स, कोई हो सकता है 145 सेंटीमीटर्स, कोई हो सकता है 146 सेंटीमीटर्स, कोई हो सकता है 180 सेंटीमीटर्स, कोई हो सकता है 172 सेंटीमीटर्स। तो ये एग्जाम्पल ऑफ data है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अलग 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 वेराइटीज ऑफ एज हाइट्स है for with respect to students in the class, ठीक है। और एक एग्जांपल अगर मेरे को दूसरे वे में बोलना है, कोई कैटेगरिकल फीचर्स में मैं बोलना है, ठीक है, लेट्स से मैं यहाँ पे एक और एग्जांपल लेता हूँ। अ, मैं यहाँ लिख सकता हूँ gender of person visiting a doctor, ठीक है, विजिटिंग अ डॉक्टर। तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर सिनेरियो में मैं डेफिनेटली बोल सकता हूँ, ठीक है, एक मेल विजिट कर रहा है, एक फीमेल विजिट कर रहा है, एक मेल विजिट कर रहा है, फिर से मेल विजिट कर रहा है। Let's say the time is between eight A M to four P M, ठीक है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे डेफिनेटली data को कैप्चर कर सकता हूँ, data को बेसिकली ऑब्जर्व कर सकता हूँ और उसके हिसाब से मैं बहुत सारी चीज़ कर सकता हूँ जो मैं बताने वाला हूँ अब आ, आ, जैसे हम लोग आगे जा रहे हैं। तो चलिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोगों को Statistics में समझना पड़ेगा कि Statistics में यूजुअली दो टाइप्स होते हैं, ठीक है। तो Statistics का अगर मैं बात करूं तो इसमें दो टाइप्स में हम यूजुअली पढ़ेंगे, ठीक है। और दो टाइप्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइप्स है, क्योंकि इसके अगर ये आप टाइप्स समझ पाएँ तो जो भी टॉपिक आगे आएगा आप डेफिनेटली बोल पाएंगे ठीक है ये वाला टॉपिक प्रॉब्ली ये टाइप का है, ठीक है। तो यहाँ पे आता है फर्स्ट आपका descriptive stats और उसके बाद आपका आता है यहाँ पे inferential stats. चलिए descriptive stats का डेफिनेशन समझते हैं। तो इसका अगर मेरे को डेफिनेशन देखना है या समझना है descriptive stats का मतलब क्या है, यहाँ पे आप सीधा सीधा बोल सकते हैं it consist of organizing and summarizing of data. बहुत ही सिंपल डेफिनेशन है यहाँ पे, ऑर्गेनाइजिंग और समराइजिंग ऑफ data, ठीक है। काफी सिंपल डेफिनेशन, आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा हो। अगर मैं inferential statistics का बात करूं तो यहाँ पे मैं हम लोग अलग डेफिनेशन लिख सकते हैं। यहाँ पे यूज होता है कि it consist of it consist of using data, consist of using data you have measured, you have measured to form conclusions. तो यहाँ स्पेसिफिकली हम लोग क्या करते हैं, यहाँ एक, एक टाइप का data हम लोग लेते हैं और उस data से हम एक, सपोज हमारे पास ये सारे data पॉइंट्स है, इसके चलते दूसरा data का हम लोग एक कंक्लूजन फॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। यूजुअली हम ये data को बोलते हैं सैंपल और इस data को हम लोग बोलते हैं population, ठीक है, population. तो इसके बारे में मैं काफ़ी डिस्कशन करने वाला हूँ प्रॉबेबली, बट अभी हम लोग डिस्कस करते हैं कि इन दोनों के बारे में और इन दोनों का हम लोग एग्जाम्पल्स के हिसाब से डिस्कशन करते हैं। Descriptive statistics में it consist of organizing and summarizing of data. Inferential statistics में it consist of using data you have measured to form conclusions. ये सबसे इंपॉर्टेंट है, टू फॉर्म कंक्लूजन्स।
चलिए इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आते हैं डिस्क्रिप्टिव Statistics में हम लोग ये समझते हैं। अगर मैं थोड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बात, बारे में बात करूं, जैसे मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, आप, आप hope, uh, measure of central tendency, ठीक है, आपने काफ़ी सुना होगा, which is called as mean median mode, वो बेसिकली इस टॉपिक पे ही आता है, which is called as measure of central tendency. Second topic अगर मैं बोलूं तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं मेजर ऑफ डिस्पर्शन और measure of variance, measure of dispersion, ठीक है। इसमें दो टॉपिक आता है जिसको हम लोग बोलते हैं variance and standard deviation. I hope आप लोगों ने ये सुना होगा, तो ये दोनों टॉपिक भी इसमें ही आता है, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है, वेरिएंस एंड स्टैंडर्ड डिविएशन। और मैं बात करूं डिफरेंट डिफरेंट चीजों का, यहाँ पे different types of distribution of data हम लोग देख सकते हैं, different types of distribution of data हम लोग देख सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ data देख सकते हैं। अगर मैं ये ऑर्गेनाइजिंग या समराइजिंग के data में जाऊं, बहुत सारे, अ, टेक्निक्स हम लोग यूज करते हैं, जैसे हिस्टोग्राम हो गया, आप हिस्टोग्राम में basically frequency of the elements देख पाते हैं वहाँ पे, ठीक है, तो हिस्टोग्राम्स काफ़ी एक इंपॉर्टेंट है। और हम लोग यूज़ करते हैं probability density function, probability mass function. तो ये playlist में ये सारे टॉपिक्स मैं कवर कर लूँगा, बहुत ही अच्छी तरीके से करूँगा, तो आपको उसका टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन एक एग्जांपल ले सकता हूँ कि इस प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन से हमको ये पता चल जाएगा कि data किस टाइप का डिस्ट्रीब्यूशन है। अगर मेरा data ऐसे डिस्ट्रीब्यूटेड है तो मैं बोलूँगा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, अगर मेरा data प्रॉबेबली ऐसा डिस्ट्रीब्यूटेड है तो मैं इसको बोलूँगा लॉग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। तो अलग-अलग काइंड के डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ data रहते हैं, ठीक है। तो अगर मैं इनका बात करूं, बेसिकली ये तो था descriptive Statistics का। अगर मैं inferential Statistics का बात करूं, हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं यहाँ पे, बेसिकली हम लोग यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेस्ट देखेंगे। एक टेस्ट हो गया आपका जेड टेस्ट, उसके बाद आपका हो गया टी टेस्ट, उसके बाद अगर मैं और बात करूं तो यहाँ मैं लिख सकता हूँ काई स्क्वायर टेस्ट, ठीक है, काई स्क्वायर टेस्ट। उसके बाद और डिफरेंट टेस्ट है जहाँ पे हम लोग बोलते हैं अनोवा टेस्ट। और ये सारे टेस्ट बेसिकली एक पार्ट होगा हाइपोथेसिस टेस्टिंग का, ठीक है। तो हाइपोथेसिस टेस्टिंग के बारे में हम लोग यहाँ पे प्रॉब्ली डिस्कशन करेंगे। और हाइपोथेसिस टेस्टिंग से हमको ये पता चलेगा, जैसे अगर आप बात करें alternate, null hypothesis, alternate hypothesis को हम लोग एच वन लिखते हैं, हम एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करते हैं और उसके कंक्लूजन में पी वैल्यू, सिग्निफिकेंस वैल्यू, ये सब टॉपिक इसमें आएगा और यहाँ पे हम लोग ये सारी चीज़ समझते हैं। और ये सारा पार्ट है बेसिकली आपका inferential stats का, क्योंकि हमेशा याद रखिए जो भी इनिशियली सैंपल data होता है हमारे पास यही data का इंफॉर्मेशन रहता है, इससे हम लोग पॉपुलेशन data का कंक्लूजन्स करते हैं, ठीक है। तो उसीलिए ये सारे एक्सपेरिमेंट्स को हम लोगों को यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। I hope आप लोगों को ये काफ़ी ईजिली समझ में आ गया कि डिफरेंसेस बिटवीन डिस्क्रिप्टिव स्टैट और inferential stats क्या है। चलिए अब थोड़े एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। एक एग्जाम्पल मैं बताना चाहूँगा, बहुत ही सुंदर एग्जाम्पल है ये, ठीक है। आप समझिए, लेट्स कंसिडर, मैं एक एग्जाम्पल लिख देता हूँ। Let's consider there are, there are ten people.
और ten people in a class और ten student in a class, जो भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। टेन, लेट्स से, और, और इसको प्रॉबेबली अगर मैं uh, बात करना चाहूँ, मैं इसको ना एक अच्छे से स्टेटमेंट में लिख देता हूँ, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल और अच्छे से दे देता हूँ मैं। लेट्स से और लेट्स कंसिडर, ठीक है, there are twenty classrooms in a college, ठीक है। बहुत ही, बहुत ही प्यारा एग्जाम्पल रहेगा, देखिएगा आप, in a college and let's say you have collected, you have collected the ages of the ages of students in one class. चलिए एक क्लास देखिए, यहाँ वहां पे बेसिकली क्या है हमारे पास ट्वेंटी क्लासरूम्स है टोटल कॉलेज में। हमने क्या किया, जाके एक, एक क्लासरूम से थोड़े बंदे लोगों का एजेस हम लोग ने कलेक्ट किया, ठीक है। तो ages of a student from that class, ठीक है, फ्रॉम दैट क्लास, ये सारा इंफॉर्मेशन है उसके पास, ये डेटा है। तो यहाँ पे एजेस जो उनको मिला है नाइनटीन है, ट्वेंटी वन है, एटीन है, ठीक है, थर्टी फोर है, ट्वेंटी टू है, ट्वेंटी वन है, फोर्टी है। लेट्स से मैं फोर्टी भी क्यों लिख रहा हूँ कि इतना बुढ़ा तो नहीं होगा, राइट, तो इसीलिए मैं ट्वेंटी फाइव लिख सकता हूँ, ट्वेंटी फोर लिख सकता हूँ। लेट्स से दैट इतने सारे एजेस हैं। अब मैं अगर कंसिडर करूँ डिस्क्रिप्टिव स्टैट्स और इन्फ्रेंशियल स्टैट्स, इसके हिसाब से हमको क्या क्वेश्चन आ सकता है, हम लोगों को क्या क्वेश्चन, मतलब descriptive, descriptive question, descriptive statistics, statistics के हिसाब से क्या क्वेश्चन आ सकता है इसमें, और इन्फ्रेंशियल Statistics के हिसाब से क्या क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, चलिए डिस्क्रिप्टिव Statistics के बारे में लेते हैं पहले। तो डिस्क्रिप्टिव Statistics में क्वेश्चन कुछ ऐसा होगा, ठीक है। यहां पे होगा कि what is the, what is the common age, what is the common age in your stats class, ठीक है। तो अब मैं अगर कैलकुलेट करना हो तो ऑब्वियसली मैं इसका एवरेज फाइंड आउट करूंगा, दैट इज मीन, और मैं बेसिकली आउटपुट निकाल दूंगा। तो यहां पर मेरा जो आंसर होगा वो mean of this specific ages होगा, राइट। तो यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे मैं कॉमन एज, और ये मीन पार्ट ऑफ होता है central tendency, measure of central tendency, जिसे हम लोग मेजर करते हैं, ठीक है। तो it will be a part of central tendency. ये एक डिस्क्रिप्टिव का एग्जाम्पल है। अगर मैं समझिए आपको अलग सा एग्जाम्पल एक दे दूं, इन्फरेंशियल का एक एग्जाम्पल दे दूं, तो इन्फरेंशियल के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरा क्वेश्चन क्या हो सकता है यहाँ पे, ठीक है। चलिए मैं यहाँ क्वेश्चन लिख देता हूं, are the ages of students, are the ages of students in the classroom similar, similar to what you expect in, let's say, are, are the ages of the uh, student in the classroom similar to what you expect or similar to the ages, मैं देखिए यहाँ पर लिख देता हूँ, और similar to the ages, are similar to the ages of the students in the university, student in the university. बहुत ही सिंपल सा है यहाँ पे इन्फ्रेंशियल में मैं ये बोल रहा हूँ, जो भी हम लोगों को एजेस मिला है ये क्लासरूम का, are there similar to the ages of the student in the university, बस इतना ही सा है। स्टूडेंट ऑफ द क्लासरूम एक सैंपल हुआ, student of the entire university एक बड़ा पॉपुलेशन हुआ, और इस इंफॉर्मेशन के इन्फा जो हमारे पास ये इंफॉर्मेशन है, क्या हम कंक्लूड कर पाते हैं कि ये दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर है? बस इतना सा चीज है इन्फरेंशियल स्टैट्स में। तो यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ कि भाई डिस्क्रिप्टिव और इन्फरेंशियल स्टैट में क्या बेसिक्स चीजें हैं, और हम लोग एक एग्जांपल्स देख लिए कि भाई इससे होता क्या है, ठीक है। अगर मेरे पास एक है like 20 classrooms in a college and let's say you have collected the ages of students in one class और ये मेरा वैल्यू है, तो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन ये होगा what is the common age in your stats class. एक इन्फरेंशियल स्टैट्स का क्वेश्चन ये रहेगा कि are the ages of the student in the classroom similar to the ages of the student in the university. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सैंपल और पॉपुलेशन का गेम चल रहा है, ठीक है। तो इस केस में हम लोग ये बेसिकली इन्फरेंशियल स्टैट्स यूज करते हैं। नॉर्मल वाले केस में जहां पे ये ऐसे टॉपिक्स आते हैं, measure of central tendency, measure of dispersion, measure of variance, different types of, uh, distribution of data, histogram, PDF, whisker plot, different different plots जो हम लोग डेटा को विजुअलाइज करने के लिए यूज करते हैं, सारा चीज डिस्क्रिप्टिव Statistics के अंदर आता है। और इन्फरेंशियल स्टैट्स के बारे में अगर मैं बात करूं तो ऐसे टाइप के experiments, Z test, T test, chi square test, ANOVA test, ANOVA test को हम लोग एफ टेस्ट भी बोलते हैं। तो ये सारा चीज इसमें आता है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया हो, आप लोगों को मजा आया ये वीडियो। आ, मैं ये था tutorial 1। Tutorial 2 में हम लोग देखेंगे what is the difference between population and sample and what are the different sampling methods. तो प्लीज मेक श्योर करिएगा आप सब्सक्राइब करिएगा channel. And yes, this was it from my side. Will see you all in the next video. Have a great day. Bye bye, take care.